राहुल गांधी चिल्लाते रहे, डरो मत डरो मत, लेकिन क्या शरद पवार डर गए? क्या ये ईडी सीबीआई का डर है जो कि चाचा भतीजे की जोड़ी को सता रहा है? इसीलिए शरद पवार एक तरफ़ जहाँ गौतम अडानी को क्लीन चिट दे रहे हैं, जेपीसी की मांग को बेकार बता रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ़ अजीत पवार, उनके भतीजे तो दो कदम आगे निकल गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ़ करने को मजबूर दिखाई दे रहे हैं। तो कैसे बदल गए हैं इस चाचा भतीजे की जोड़ी के सुर और कांग्रेस का इस पर क्या है स्टैंड? हम आपको बताते हैं कि कैसे एक दूसरे से तार जुड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं नव भारत टाइम्स की खबर से। खबर देखिएगा, इसमें लिखा हुआ है कि एक्सप्लेनर कैसे शरद पवार के रिश्तेदारों ने कौड़ियों के भाव हथियाली करोड़ों की चीनी मिले। तो ये 2010 में नीलामी की गई थी एमएससीबी बैंक की तरफ़ से। इसमें बताया गया जो शुगर मिले हैं वो बिल्कुल बेकार है, अच्छे से काम नहीं करती हैं। ऐसे में कौड़ियों के भाव उनको बेचा गया और उसको किसी और ने नहीं बल्कि शरद परिवार के रिश्तेदारों ने खरीदा। तो इसी घोटाले को लेकर, इसी स्कैम को लेकर लगातार उनके परिवार पर शिकंजा कई बार कसता हुआ नज़र आया। आपको बता दें कि सिर्फ़ रिश्तेदारों पर नहीं बल्कि इसमें तो शरद पवार का भी नाम निकलकर सामने आता है। बता दें कि जिस बैंक ने इसकी नीलामी की थी, एमएससीबी बैंक, उसके डायरेक्टर में कोई और नहीं बल्कि अजीत पवार शामिल थे। एक और खबर देखिएगा आज तक की, इसमें लिखा हुआ है कि बैंक घोटाला, ईडी की रिपोर्ट में शरद पवार और अजीत पवार का नाम। तो नाम किसका है? शरद पवार और अजीत पवार का। मोदी की तारीफ़ कौन कर रहा है? अजीत पवार कर रहे हैं। शरद पवार क्या कर रहे हैं? गौतम अडानी को क्लीन चिट दे रहे हैं, उसी के साथ जो जेपीसी की मांग की जा रही है उसको बेकार बता रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे दोनों ने पिक्चर बदलने की कोशिश तो की, लेकिन कांग्रेस ने मोर्चा संभाल लिया। कांग्रेस ने कहा कि यहाँ पर पिक्चर इसलिए नहीं बदल रही है कि इनका हृदय परिवर्तन हो गया है, बल्कि ईडी और सीबीआई का डर सता रहा है। क्योंकि आपको बता दें कि ये जो एनसीपी प्रमुख शरद पवार हैं, कोई कच्चे खिलाड़ी नहीं है। ये बहुत अच्छे से जानते हैं कि जेपीसी अगर गठन होगा तो जाँच होगी तो अडानी, गौतम अडानी इस मसले में फंस सकते हैं। क्योंकि जेपीसी का जब गठन होगा तो जेपीसी में इनका कहना है कि ज्यादातर तो सत्ताधारी लोग रहेंगे, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के लोग रहेंगे। ऐसे में विपक्ष क्या कर लेगा? लेकिन आपको बता दें कि जितने भी कैंडिडेट होते हैं जेपीसी की कमेटी में, वो एक्शन ले सकते हैं, जिससे चाहे पूछताछ कर सकते हैं, जिसको चाहे सबूत पेश करने के लिए कह सकते हैं, और जो उनका सहयोग ना करे उस पर एक्शन भी लिया जा सकता है। ऐसे में जेपीसी कमेटी का कितना बड़ा महत्व है आप अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन जब कहें शरद पवार की जेपीसी की मांग बेकार है तो दाल में कुछ काला है या फिर की पूरी की पूरी दाल ही काली है? क्योंकि राजीव गांधी की सरकार में भी आप जानते हैं कि किस तरीके से बोफोर्स घोटाले को लेकर जेपीसी का गठन हुआ, उसके बाद किस तरीके से कांग्रेस की नींव हिल गई। अच्छे से आप जानते हैं कि जब भी जेपीसी का गठन हुआ है तो साक्ष्य निकलकर सामने आए हैं। सरकार किसी की भी हो, कभी भी मना नहीं हुआ। कांग्रेस की सरकार में जेपीसी का गठन हुआ भी, जांच भी हुई और कांग्रेस पर इसका बुरा असर भी पड़ा। लेकिन आप देख सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी कितनी अनोखी है। एक तरफ जेपीसी का गठन नहीं कर रही है, वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कथित तौर पर ईडी और सीबीआई का डर फैलाया जा रहा है। फिलहाल आपको बता दें कि सिर्फ शरद पवार नहीं बल्कि अजीत पवार भी पूरी फ्रेम पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं। लगातार वो भी इसी तरीके की बात कर रहे हैं कि 2014 में मोदी की डिग्री ने नहीं बल्कि मोदी के करिश्मे ने जीत दिला दी थी। तो इस तरह की बातें करना राजनीति में कोई भी बयान कभी भी बिना मतलब के नहीं दिया जाता है। हर बयान का अपना एक मतलब होता है। इसी पर कांग्रेस नेता अलका लांबा ने वार किया है और ट्वीट किए हैं दो। देखिएगा, सबसे पहला ट्वीट उनका देखिएगा, उन्होंने लिखा है अजीत पवार के बारे में। लिखा है कि अजीत पवार की मजबूरियों को समझिए, जेल जाने से बचना है तो तानाशाह के सामने झुकना है। तो इसमें अलका लांबा ने तीन खबरों को शेयर किया है। पहली खबर वो है जिसमें अजीत पवार पर एक्शन तेज हो गया था, जब 1000 करोड़ की संपत्ति सीज करने के बाद उनको नोटिस भी दिया गया था और उसी के साथ पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की गिरफ्तारी भी हुई थी। आप जानते हैं कि किस तरीके से अजीत पवार ने बीजेपी के साथ मिलकर खेला करने की कोशिश की, लेकिन वो खेला हो ना सका। 2019 में महाविकास अघाड़ी की सरकार बन गई जिसमें एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना थे। लेकिन फिलहाल उसके बाद भी अजीत पवार पर जब भी शिकंजा कसता है तब वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ रुख करते हुए दिखाई देते हैं। अभी आपने एक और खबर देखी होगी, वो भी शेयर की है अलका लांबा ने। देखिएगा, इसमें खबर में लिखा हुआ एबीपी की कि एनसीपी ने नागालैंड में दिया एनडीपीपी बीजेपी को समर्थन तो महाराष्ट्र में बवाल। मंत्री ने पूछा पैसों का समझौता हुआ है क्या? तब अजीत पवार भड़क गए। अजीत पवार ने कहा ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। लेकिन फिलहाल आप देख सकते हैं कि किस तरीके से क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, वो साफ तस्वीर निकलती हुई सामने दिखाई दे रही है। इसी के साथ आपको बताएं कि एक और तस्वीर है सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रही है। गौतम अडानी के साथ शरद पवार बैठे हुए हैं। तस्वीर तो पुरानी है लेकिन वायरल बड़ी तेजी से हो रही है क्योंकि गौतम अडानी को क्लीन चिट कोई और नहीं बल्कि शरद पवार दे रहे हैं। कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाई है, कांग्रेस का समर्थन करते हैं लेकिन अडानी का बचाव कर रहे हैं। फिलहाल इस तस्वीर को शेयर करते हुए अलका लांबा लिखती हैं कि डरे हुए लालची लोग ही आज अपने नीति निजी हितों के चलते तानाशाह सत्ता के गुण गा रहे हैं। देश के लोगों की लड़ाई एक अकेला राहुल गांधी लड़ रहा है, पूंजीपति चोरों से भी और चोरों को बचाने वाले चौकीदार से भी। तो आप देख सकते हैं, पहले ही कह दिया था राहुल गांधी ने कि चौकीदार चोर है। राहुल गांधी ने जो कहा था उसके बाद आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पिक्चर लगातार बदलती चली गई। राहुल गांधी ने कहा कि डरो मत, डरो मत, डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं किसी से भी नहीं डरता हूँ, मुझे मारो पीटो चाहे जेल में डाल दो, मैं डरने वाला नहीं हूँ। अब आप देख सकते हैं कि वही डर कैसे दूसरे नेताओं में कथित तौर पर साफ दिखाई दे रहा है। इसी के साथ आपको बता दें कि जो कल तक लोकतंत्र की दुहाई दे रहे थे, लोकतंत्र को लेकर 20 पार्टियों ने जो चिट्ठी लिखी थी सुप्रीम कोर्ट की, में सुप्रीम कोर्ट के लिए, उस पर साइन कर रहे थे शरद पवार। आज वही शरद पवार को लेकर अटकलें लगाई जा रही हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जा सकते हैं। तो देखिए आप, जहां एक तरफ बयान आता है वहीं दूसरी तरफ तुरंत अटकलेबाजी तेज हो जाती है। एबीपी की खबर देखिएगा, इसमें लिखा हुआ है कि महाराष्ट्र में फिर गुल खिलाएंगे चाचा भतीजे की जोड़ी, क्या एनडीए के साथ जाएंगे शरद पवार? तो इस तरीके की खबरें निकलकर सामने आने लगी। कथित तौर पर किस तरीके से पूरा खेला किया गया है वो तो आप साफ देख सकते हैं। शरद पवार ने जाकर गौतम अडानी के चैनल या फिर यूं कहें एनडीटीवी में इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू के बाद से लगातार हेडिंग्स बदली और हेडिंग्स के साथ ही अटकलेबाजी शुरू हो गई। फिलहाल आपको बता दें कि कांग्रेस ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है। खबर देखिएगा भास्कर की, इसमें लिखा हुआ है कि पवार बोले हिंडनबर्ग केस में विपक्ष की जेपीसी की मांग बेकार। कांग्रेस ने कहा कि ये एनसीपी चीफ की निजी राय है, लेकिन 19 पार्टियां इस पर एकमत हैं। तो कांग्रेस ने कह दिया कि हमारा जो भी कह रहे हैं शरद पवार, उससे कुछ लेना देना नहीं है, हम तो जेपीसी की मांग करेंगे, अडानी पर जांच करवा के ही दम लेंगे। तो राहुल गांधी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अडिग खड़ा खड़े दिखाई दे रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ दू, दूसरे जो नेता हैं वो डामाडोल स्थिति में नजर आ रहे हैं। तो फिलहाल आपको क्या लगता है इस पूरी खबर पर, क्या सीबीआई और ईडी का डर अब विपक्षी एकता पर भारी पड़ जाएगा? इस सवाल के जवाब में और इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब पर दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।